माननीय प्रधान मंत्री जी से सादर निवेदन है कि इस गौरवशाली आउसर पर अपने प्रेरक उद्बोधन से हम सभी को अनुग्रहित करें माननीय प्रधान मंत्री जी बिहार के राजपाल स्रीफागु चौवान जी बिहार के मुख्यमंत्री शिमान नितीज जी केंद्रिय मंत्री मंदल के मेरे सहयोगी प्यूष गोएल जी रविशंक प्रसाज जी गिर्राज सें जी नित्यानन राय जी सुष्री देवासरी चौदरी जी बिहार के उपमुख्यमंत्री भाई सुषिल जी अन्य मंत्री गण सांसद और विधायक गण और तकनिक के माध्यम से जुड़े बिहार के मेरे प्यारे भाईयों और बहनों साथिवाज बिहार में रेल कनेक्टिविटी के ख्षेत्र में नया इतिहास रचा गया है कोसी माहसेतू और क्यूल ब्रिज के साथ ही बिहार में रेल यातायात रेलवे के बिजली करण और रेलवे में मेकिन इंडिया को बढ़ावा देने नए रोजगार पैदा करने वाले एक दर्जन प्रोजेक्ट का आज लोकारपन और शुभारंब हुआ है लगबग तीन हजार करोड रुपिय के इन प्रोजेक्ट से बिहार का रेल नेटवर्क तो ससकत होगा ही पस्चिम बंगाल और पुर्वी भारत की रेल कनेक्टिविटी भी मजबूत होगी बिहार सहीत पुर्वी भारत के करोडों रेल यात्रियों को मिलने जा रही इन नई और आदुनिक स्विज़ाओं के लिए मैं आज सबको बहुत बहुत बधाई देता हूँ सात्यों बिहार में गंगाजी हो, कोसी हो, सोन हो नदियों के विस्तार के कारण बिहार के अनेक हिस्से एक दूसरे से कटे हुई रहे हैं बिहार के करीब करीब हर हिस्से के लोगों की एक बड़ी दिक्कत रही हैं नदियों की वजह से होने वाला लंबा सफर और जब नितिश जी रेल मंत्री थे जब पास्वान जी रेल मंत्री थे तो उन्होंने भी इस समस्या को दूर करने के लिए बहुत प्रयास किया था लेकिन फिर एक लंबा समय वो आया जब इस दिशा में जादा काम ही नहीं किया गया ऐसे में बिहार की बिहार के करोडों लोगों की इस बड़ी समस्या के समाधान के संकल्प के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं पिछले पांट-छे साल में एक के बाद एक इस समस्या के हल की तरफ तेजी से कदम आगे बढ़ाये गए हैं साथियों चार वर्स पहले उत्तर और दक्षिन बिहार को जोडने वाले दो महा से तु एक पटना में और दूसरा मुंगेर में शुरू किये गए थे इन दोनों रेल पुलों के चालू हो जाने से उत्तर विहार और दक्षिन बिहार के बीच लोगों का आना जाना आसान हुआ है खास कर उत्तर विहार के खेत्र जो दसकों से विकास से बंचित थे उन्हें विकास के लिए नई गती मिली है आज मिथिला और कोशिक शेत्र को जोडने वाला महा सेतू और सुपोल आसनपूर कुफार रेल रूट भी विहार वास्यों की सेवा में समर्पित है साथियों लगबग साटे आठ दसक पहले भूकम की एक बीशन आपदा ने मिथिला और कोशिक शेत्र को अलग थलक कर दिया था आज ये संयोगी है कि कोरणा जैसी वाज़िक महामारी के बीच इन दोनों अंचलों को आपस में जोड़ा जा रहा है मुझे बताया गया है कि इसके आखरी चरण के कार्यों में दूसरे राज्यों से आए स्रमिक साथियों ने भी बहुत सहयोग किया है वैसे ये महा सेतू और ये प्रोजेक्ट स्रद्धे अटल जी और नितिश बाबु का ड्रीम प्रोजेक्ट भी रहा है जब 2003 में नितिश जी रेल मंत्री थे और स्रद्धे अटल जी प्रधान मंत्री तब नई कोसी रेल लाइन परियोजना की परिकल्पना की गई थी इसका उद्देश यही था कि मिथिला और कोसी क्षेत्र के लोगों की दिक्कतों को दूर किया जाए इसी सोच के साथ 2003 में अटल जी द्वारा इस परियोजना का सिलान्यास किया गया था लेकिन अगले वर्ष अटल जी की सरकार चली गई और उसके बाद कोसी रेल लाइन परियोजना की रप्तार भी उतनी ही धीमी हो गई अगर मित्रदान्चल की फिक्र होती बिहार के लोगों की दिक्कतों की फिक्र होती तो कोसी रेल लाइन परियोजना पर तेजी से काम हुआ होता इस दौरान रेल मंत्राले किसके पास था किसकी सरकार थी इसके विस्तार में मैं नहीं जाना चाहता लेकिन सच्चा यही है कि जिस रप्तार से पहले काम हो रहा था अगर उसी रप्तार से 2004 के बाद भी काम हुआ होता तो आज का यह दीन पताने कब आता कितने साल लग जाते कितने दसक लग जाते हो सकता है पीडिया बिच जाती लेकिन द्रड निश्चे हो नितिश्जी जैसा सहयोगी हो तो क्या कुछ संभव नहीं है मिट्टी रोकने के लिए आदूनिक टेकनोलोजी का इस्तिमाल करते हुए सुपोल आसनपूर कुपहा रूट पर काम पूरा किया गया है साल 2017 में जो बीशन बाड आई थी उच दवरान हुए नुकसान की भरपाई भी इस दवरान की गई है आखिरकार कोशी महासेतू और सुपोल आसनपूर कुपहा रूट बिहार के लोगों की सेवा के लिए तयार है साथियों आज कोशी महासेतू होते वे सुपोल आसनपूर कुपहा के बीच ट्रेन सेवा सुरू होने से सुपोल, अररिया और सहरसा जिले के लोगों को बहुत लाब होगा यही नहीं इस से नौर्थिस के साथियों के लिए एक वेहिकलपिक रेल मार्ग भी उपलब्द हो जाएगा कोशी और मिथिला क्षेत्र के लिए ये महासेतू सुवीदा का साधन तो है ही ये इस पूरे ख्षेत्र में व्यापार, कारोबार, उद्योग, रोजगार को भी बढ़ावा देने वाला है साथियों, बिहार के लोग तो इसे भली भाती जानते हैं कि बर्तमान में निर्मल इसे सराइगड का रेल सफर करीब करीब 300 किलिमेटर का होता है इसके लिए दर्भंगा, समस्तिपूर, खगडिया, मांसी, सहरसा ये सारे रास्तों से होते हुई जाना पड़ता है अब वो दिन जादा दूर नहीं, जब बिहार के लोगों को 300 किलिमेटर की ये यात्रा नहीं करनी पड़ेगी 300 किलिमेटर की ये दूरी सिर्फ 22 किलिमेटर में सिमड जाएगी 8 गंटे की रेल यात्रा सिर्फ आदे गंटे में ही पुरी हो जायज करेगी यानि सफर भी कम, समय की भी बचत और बिहार के लोगों के धन की भी बचत होगी साथियों कोशी महासेतु की हर तरफ क्यूल नदी पर नई रेल इलेक्ट्रोनिक इंटर लॉकिंग की सुविदा शुरू होने से इस पूरे रूट पर सुविदा और रप्तार दोनों बढ़ने वाली है इस नए रेलपुल के निर्बान से जाजा से पंडित दिंदाल उपाद्याय जंक्षन तक मेल लाइन पर सो सबासो किलोमेटर प्रती घंटा की गती से अब ट्रेन चल पाएगी इलेक्ट्रोनिक इंटर लॉकिंग के चालू होने से हावडा दिल्ली मेल लाइन पर ट्रेनों के आने जाने में आसानी होगी अनावश्यक देरी से राहत मिलेगी और रेल यात्रा अधिक सुरक्षित होगी साथियों बिते छे साल से भारतिय रेल को नए भारत की आकांशाओं और आत्मन निर्भर भारत की अपिक्षाओं के अनुरूप ढालने का प्रयास किया जा रहा है आज भारतिय रेल पहले से कहीं अधिक स्वच्च है आज भारतिय रेल के ब्रॉडगेज रेल नेट्वर को मानव रहीत फाटकों से मुक्त कर पहले से कहीं अधिक सुरक्षित बनाया जा चुका है आज भारतिय रेल की रफ्तार तेज हुई है आज आत्मंदिर भरता और आधुनक्ता की प्रतीक बंदे भारत जैसी भारत में बनी ट्रेने रेल नेट्वर का हिस्सा होती जा रही है आज देश के अंचुए हिस्सों को रेल नेट्वर के साथ जोडने की रेल मारगों के चौड़ी करण और बिजली करण की ववस्ता का तेजी से विस्तार हो रहा है साथियों रेल वे के आधुनी करण के इस व्यापक प्रयास का बहुत बड़ा लाब बिहार को और पूरे पूर्वी भारत को मिल रहा है बीते कुछ सालों में मेकिन इंडिया को बढ़ावा देने के लिए मधेपुरा में इलेक्ट्रिक लोको फैक्टरी और मढ़ोरा में डीजल लोको फैक्टरी स्थापित की गई इन दोनों परियोजनाओं से बिहार में लगभग चब्वालीस हजार करोड रुप्य का निवेश हुआ है इस सुनकर हर बिहार वासी को गवरव होगा कि आज बिहार में बारा हजार होर्स पावर के सबसे शक्ति साली विद्यूत इंजन बन रहे हैं बरौनी में बिजली के इंजनों के रखरखाव के लिए बिहार का पहला लोको शेड़ भी काम करना शुरू कर चुका है बिहार के लिए एक और बड़ी बात ये हैं कि आज बिहार में रेल नेटवर्क के लगबग 90 प्रतिश्द हिस्से का बिजली करन पुरा हो चुका है बीते छे साल में ही बिहार में तीन हजार किलोमेटर से अधिक के रेल मार का बिजली करन हुआ है आज इसमें पांच और प्रोजेक्ट जुड़ गए है साथियों बिहार में जिस तरह की परिस्थित्यां रही है उसमें रेलवे लोगों के आने जाने का बहुत बड़ा साधन रही है ऐसे मैं बिहार में रेलवे की स्थित्य को सुधारना केंद्र सरकार की सरवोच्च प्रात्फिक्ताओं में से एक रहा है आज बिहार में किस स्टेज गती से रेल्वे नेटवर्क पर काम चल रहा है इसके लिए मैं एक तत्थे देना चाहता हूँ isesti रंगालों दशातको अनुबुवंतो कस्टमர्ला मरिवु स्रेयोपिलाशिल मंननलनु नम्मकाणि गिलिपोंदिन समस्ता VRR कंस्ट्रक्चन्स नान यतक्कू नम्मकालिकी मारु पेरू VRR Constructions इंडिपेंड हाउजेस, अपार्ट्मेंट्स, विल्लास, अन्नी रकाला हंगुलोतो अलरिंचे अध्बुमुमेन वेंचर्स तो पाटु अंदर की अंधुभाट दरलो सुन्त इंटि कलनु साकारम चेसे नम्मकमाईन संस्ता VRR Constructions प्लीज विजिट VRR Constructions वरटेक्स प्लासा नियर राधिका थियेटर Eclx Road, Hyderabad कॉल टू 9100-8855512, 9100-8855512 2014 से पहले के पांच सालो में लगबक सवा 300 किलो मेटर रेल लाईन कमिशन हुई थी आर्षान सब्दों में कहे तो 2014 के पहले के पांच सालो में बिहार में सिर्फ 273 किलो मेटर नई रेल लाईन शुरू की थी जबकि 2014 के बाद के पांच सालों में बिहार में लगबग 700 किलोमीटर रेल लाइन कमिशन हो चुकी है यानि करीब करीब दो गुने से भी नई रेल लाइन शुरू हुई है अभी करीब 1000 किलोमीटर नई रेल लाइनों का अंदिरमान तेजी से चल रहा है आज हाजिपूर, गोश्वर, बैशाली नई रेल लाइन के शुरू होने से बैशाली नगर, दिल्ली और पत्ना से भी सीधी रेल सेवा से जूड़ जाएगा इस सेवा से बैशाली में परियतन को बहुत बल मिलेगा और युवा साथियों को नए रोजगार उपलब्द होंगे इस तरह इसलामपूर नटेसर नई रेल लाइन से भी लोगों को बहुत फाइदा होगा विशेशकर बहुत बत को मानने वालों को ये नई सुविदा मिलने की इसकी काफी आसानी होगी साथियों आज देश में माल गाड़ी और यात्री गाड़ी दोनों के लिए अलग-अलग ट्रैक बनाने की व्यापन व्यवस्ता यानि डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर पर भी तेजी से काम चल रहा है इससे बिहार में करीब डाइसो किलोमेटर लंबा डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर बन रहा है जो बहुत जल पुरा होने वाला है इस व्यवस्ता से ट्रेनों में होने वाली देरी की समस्या भी कम होगी और सामान की डुलाई में होने वाली देरी भी बहुत कम हो जाएगी साथियों जिस तरह से कोरोना के संकट काल में रेलवे ने काम किया है रेलवे काम कर रही है उसके लिए मैं भारतिय रेल के लाखों कर्मचारियों को हमारे साथियों को उनकी विशेश प्रसंसा करता है देश के लाखों स्रमिकों को स्रमिक स्पेशल ट्रेनों के माध्यम से सुरक्षित गर पहुँचाने के लिए रेलवे ने दिन रात एक कर दिया था स्थानी स्तर पर स्रमिकों को रोजगार देने में भी रेलवे बड़ी भूमी का निभारा है कोरोना काल में भारतिय रेल की यात्री सेवा भले ही कुछ समय के लिए रुख गई थी लेकिन रेल को सुरक्षित और आधुनिक बनाने का काम तेजगती से चलता रहा देश की पहली किसान रेल यानि पट्री पर चलता हुआ कोल्ड स्टोरेज भी बिहार और माहरास्त के बेच कोरोना काल में ही शुरू किया गया साथियों ये कारकम बले रेलवे का है लेकिन रेलवे के साथ ही ये लोगों के जीवन को आसान बनाने और बहतर बनाने के प्रयास का भी आयोजन है इसलिए मैं एक और विशय की चर्चा भी आज आपके बीच करना चाहता हूँ जो बिहार के लोगों के स्वास्त से जुड़ा है नितिश जी की सरकार बनने से पहले तक बिहार में इकका दुक्का मेडिकल कॉलेज हुआ करते थी इससे बिहार में मरीजों को तो भारी दिकत थी ही बिहार के मेगावी युवाओं के भी मेडिकल की पढ़ाई के लिए दूसरे राज्यों का रूख करना पड़ता था आज बिहार में पंदरा से जादा मेडिकल कॉलेज हैं जिससे अनेक बीते कुछ वर्सों में ही बनाए गए हैं कुछ दिन पहले ही बिहार में एक नए एम्स की भी स्विकृति दे दी गई है ये नए एम्स दर्भंगा में बनाये जाएगा इस नए एम्स में 750 बेड का नए अस्पसाल तो बनेगा ही इसमें MBBS की 100 और नर्सिंग की 60 सीटे भी होगी दर्भंगा में बनने वाले इस एम्स से हजारों नए रोजगार भी सुरुजित होंगे साथियों देश के किसानों के कल्यान की दिशा में कृशी सुधारों की दिशा में कल देश के लिए बहुती महतपुन दिन था कल विश्व कर्मा जेनती के दिन लोकसभा में आइतिहासिक क्रिशी सुधार विधायक पारित किये गए है इन विधायकों ने हमारे अन्दाता किसानों को अनेक बंदनों से मुक्ति दिलाई है आजादी के बाद किसानों को किसानी में एक नई आजादी देने का काम हुआ है इन सुधारों से किसानों को अपनी उपज बेचने में और जादा विकल्प मिलेंगे और जादा आउसर मिलेंगे मैं देश भर के किसानों को इन विधयकों के पारिद होने पर बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं किसान और गरहक के बीच जो बिचोलिये होते हैं जो किसानों की कमाई का बड़ा हिस्सा खुद ले लेते हैं उनसे बचाने के लिए विधयक लाए जाने बहुत आवशक थे ये विधयक किसानों के लिए रक्षा कवज बन करके आये हैं लेकिन कुछ लोग जो लोग दसकों तक देश में शासन करते रहे हैं सत्ता में रहे हैं देश पर राज किया हैं वो लोग किसानों को इस विशे पर ब्रमीत करने की कोशिच कर रहे हैं किसानों से जूट बोल रहे हैं साथ क्यों चुनाओ के समय किसानों को लुभाने के लिए बड़ी-बड़ी बाते करते थे लिखीत में करते थे अपने गोशना पत्र में डालते थे और चुनाओ के बाद भुल जाते थे और आज जब वही चीजे जो इतने दसकों तक देश में राज करने वाले लोगों के मेनिप्रेस्टों में है वही चीजे भारतिय जनता पार्टी एंडिये सरकार कर रही हैं किसानों को समर्पित हमारी ये सरकार कर रही हैं तो ये भाती-भाती के ब्रह्म फेला रहे हैं जीस APMC Act को लेकर अब ये लोग राज लीती कर रहे हैं Agriculture Market के प्रावधानों में बढ़लाव का विरोत कर रहे हैं उसी बढ़लाव की बांद इन लोगों ने अपने गोशना पत्र में भी लिखी थी लेकिन अब जब NDA सरकार ने ये बढ़लाव कर दिया है तो ये लोग इसका विरोत करने पर जूट फैलाने पर ब्रह्म फैलाने पर उतर आये हैं सिर्फ विरोत के लिए विरोत करने का ये एक, एक के बाद एक अनेक उधारण सामने आ रहे हैं लेकिन ये लोग ये भूल रहे हैं कि देश का किसान कितना जागरत है, वो ये देख रहा है कि कुछ लोगों को किसानों को मिल्क रहे, नए अवसर उनको पसंद नहीं आ रहे हैं, देश का किसान ये देख रहा है कि वो कौन से लोग हैं जो बिचौलियों के साथ खड़े हैं, साथियों ये लोग MSP को लेकर बड़ी-बड़ी बाते करते थे, लेकिन कभी अपना वाइदा पुरा नहीं किया, किसानों से किया ये वाइदा, अगर पुरा किसी ने किया है, तो भाजपा NDA की वर्तमान सरकार ने पुरा किया है, अब ये दूस्प्रचार किया जा रहा है, कि सरकार के द्वारा किसानों को MSP का लाप नहीं दिया जाएगा, ये भी मनगड़न बाते कही जा रही हैं, कि किसानों से धान, गेहू, इत्यादी की खरीद सरकार द्वारा नहीं की जाएगी, ये सरासर जूट है, गलत है, किसानों के साथ धोका है, हमारी सरकार किसानों को MSP के माध्यम से उचीत मुल्य दिलाने के लिए प्रतिवद्ध है, पहले भी थे, आज भी हैं, आगे भी रहेंगे, सरकारी खरीद भी पहले की तरह जारी रहेगी, कोई भी व्यक्ति, अपना उत्पादर, जो भी वो पैदा करता है, दुनिया में कहीं भी बेच सकता है, जहां चाहें वहां बेच सकता है, अगर वो कपड़ा बनाता है, जहां चाहें बेच सकता है, वो बरतन बनाता है, कहीं पर भी बेच सकता है, वो जूते बनाता है, कहीं पर भी बेच सकता है, लेकिर एक मात्र, केवल मेरे किसान भाई बहनों को, इन अधिकारों से बंचित रखा गया था, मजबूर किया गया अम नए प्राजदान लागू होने के कारण किसान अपनी फसल वो देश के किसी भी बाचार में अपनी मन चाही कीमत पर बेच सकेगा यह हमारे कॉपरेटिव्स, कुश्यूत पादक संग, एपियोस और बिहार में चलने वाले जीवी का जैसे महिला स्वयम सहायता समों के लिए एक सुनहरा अवसर लेकर आया है साथियों, नितिश जी भी इस कारकम में महुझूद है, वो भली भाती समझते हैं कि एपी एमसी एक से किसानों का क्या-क्या नुक्सान होता रहा है यही वज़य है कि बिहार का मुख्यमंत्री बनने के बाद अपने शुरुवाती वर्सों में ही नितिश जी ने बिहार में इस कानून को हटा दिया था जो काम कभी बिहार ने करके दिखाया था, आज देश उस रास्ते पर चल पड़ा है साथियों, किसानों के लिए जितना NDA सासन में पिछले छे वर्सों में किया गया है, उतना पहले कभी नहीं किया गया किसानों को होने वाली एक एक परेशानी को समझते हुए, एक एक दिक्कत को दूर करने के लिए हमारी सरकार ने निरंतर प्रयास किया है देश के किसानों को बीज खरीदने में, खाद खरीदने में, अपनी छोटी छोटी जरुनतों को पुरा करने के लिए किसी से कर्ज ना लेना पड़े इसके लिए ही प्रदान मंत्री किसान कल्यार योजना शुरू की गई थी इस योजना के तहट अब तक देश के दस करोड किसानों के खाते में करीब करीब एक लाग करोड रुपिये एक लाग करोड रुपिये सीधे किसानों के खाते में ट्रांस्पर किये जा चुके है कोई बिचोलिया नहीं किसानों को पानी की दिक्पता हो किसानों से अठकी पड़ी सिंचाई दसकों से अठकी पड़ी सिंचाई वो परियोजनाय पूरी हो इसके लिए प्रदान मंत्री क्रिसी सिंचाय योजना पर करीब एक लाग करोड रुपे खर्च किये जा रहे हैं वो यूरिया जिसके लिए लंबी लंबी लाइने लगती थी जो किसानों के खेत में कम और फैक्टरियों में जादा आसानी से पहुँच जाता था अब उसकी सत प्रतिशत निम्कोटिंग की जा रही है आदेश में बड़े स्तर पर कोल स्टोरेज का नेट्वर्क तयार किया जा रहा है फूर्ड प्रोसेसिंग से जुड़े उद्योगों पर भारी निवेश किया जा रहा है एक लाग करोड रुपे का अग्रिकल्चर इंफासेक्टर फंड बनाया जा रहा है किसानों के पसुधन को बिमारियों से बचाने के लिए देश व्यापकी अभज्यान भी चलाय जा रहा है मचली उत्पादन बढ़ाने के लिए मूरगी पालन को प्रोसान के लिए शहद उत्पादन बढ़ाने के लिए दूद उत्पादन बढ़ाने के लिए किसानों को आई बढ़ाने के अतिरिक्त विकल्प देने के लिए केंद्र सरकार निरंतर कार्य कर रही है। इन लोगों से देश के किसानों को सतर्क रहना बहुत जरूरी है। वे किसानों को अनेक बंदनों में जकर कर रखना चाहते हैं। वो लोग बिचोलीों का साथ दे रहे हैं। वो लोग किसानों की कमाई को बीच में लूटने वालों का साथ दे रहे हैं। किसानों को अपनी उपच देश में कहीं पर भी किसी को भी बेचने की आजाजी देना बहुत आइतिहासिक कदम है। 21 सदी में भारत का किसान बंदनों में नहीं भारत का किसान खुल करके खेती करेगा। जहां मन आएगा अपनी उपच बेजेगा। जहां जादा पैसा मिलेगा वहां बेचेगा। किसी बिचोलिय का महताज नहीं रहेगा। और अपनी उपच अपनी आए भी बढ़ाएगा। ये देश की जरुरत है और समय की मांग भी है। साथियों किसान हो, महिलाये हो, नव जवान हो, राष्ट के विकास में सभी को ससक्त करना। हम सभी का दाइत्व है। आज जितने भी प्रजेश को समर्पित किया गया है, वो इसी दाइत्व का एक हिस्सा है। मुझे विश्वास है कि आज जिन परियोजनाओं का लोकारपन और सुभारम हुआ है, इन से बिहार के लोगों, यहां के नवजवानों, यहां की महलाओं को बहुत लाब होगा। साथियों, कोरोना के इस संकटकाल में हम सभी को बहुत संभल कर भी रहना है, थोड़ी सी भी लाब परवाही आपका और आपके अपनों का बहुत जादा नुक्सान कर सकती है। इसलिए मैं बिहार के लोगों से, देश के लोगों से, अपने आगरा को फिर दोहराना चाहता हूँ, मास जरूर पहने और ठीक से पहने, दो गज की दूरी का हमेशा ध्यान रखे, इसका पालन करे, भीड भार वाली जग़ों पर जाने से बचे, भीड लगाने से बचे, अपनी रोग, प्रतिरोधक, शमता, अपनी युमिनिटी बढ़ाने के लिए, आयुर्वेद की परंपरा वाला जो काड़ा होता है, उसे पीते रहें, गुन-गुना पानी पीते रहें, आप सतर रहें, सुरचित रहें, स्वस्थ रहें, आपका परीवार स्वस्थ रहें, इसी कामना के साथ आप सबका बहुत-बहुत धनवाद, बहुत-बहुत सुप आमना है, साधर आभार आधर्णिये प्रधान मंत्री जी इस एतिहासी काउसर पर पूर्वमधिरेल की ओर से माननिय प्रधान मंत्री जी एवं अन्य गड़मान्य महानुभाव। सरिनिटी मोज्रल हाइ स्कोल वीजार्थु लेकु अम्म वोडी सामा अन्यु लेकु अंधुबाटु लो वुन्न बड़ी सरिनिटी मेट्च्वल जिल्लारों मेटिगा निलिची साथिलेरी फलितालनु साथीस्तोंन नेमबर वन स्कोल सरिनिटी माप्रेचेकतलू प्रेथी वीजार्थी पट्ला विक्तिकतस्रेंथा अच्विटी बेस्टों लेर्निंग अदिश्टल क्लास्रूम्स कंप्यूटर लाब 100% फलितालू स्पोर्ट्स अन्कुल्स्राल अक्तिविटीस स्पोर्ट्स अन्कुल्स स्पोर्ट्स